हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम सैंपल पेपर देखेंगे जो economics का सैंपल पेपर है, सीबीएसई द्वारा इशू किया गया है। तो पूरा का पूरा पेपर हम लोग अभी एनालाइज करने वाले हैं, सैंपल पेपर कंप्लीट, और विद आंसर्स हम लोग इसको एनालाइज करेंगे। और इसका जो पीडीएफ है क्वेश्चन का और आंसर का, दोनों के दोनों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो Telegram channel Sunil Panda twelfth commerce session 2021, आप लोग इसको ज्वाइन कर लेना फ्री ऑफ कॉस्ट। वहाँ पे वीडियो, सारे नोट्स वगैरह जो भी मैं बनाता हूँ उसकी क्लास आपको वहाँ पे मिल जाएंगी, पुराने भी मिल जाएंगे और आगे जब आते रहेंगे तो वो भी मिलते रहेंगे। तो ये जो पेपर है जो 2021 में बोर्ड का एग्जामिनेशन होने वाला है, इसका सैंपल पेपर सीबीएसई ने काफ़ी दिन पहले ही रिलीज कर दिया था और मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने पूरा का पूरा पेपर एनालाइज किया हुआ था, 40 मार्क्स का मैक्रो और 40 मार्क्स का इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो आज की फर्स्ट पार्ट में मैं MACRO ECONOMICS को पूरा का पूरा डिस्कस करने वाला हूं। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि इन क्वेश्चनों के लिए अलग से एक नोटबुक बना लेना। नोटबुक के अंदर इन सारे क्वेश्चनों को और उसके नीचे आंसर्स को जो है वो लिख के अच्छे से मेंटेन करके रख लेना। क्या पता कौन सा क्वेश्चन एग्जामिनेशन में फंस जाए इससे। सो प्लीज़ आपके स्कूल के जो पेपर होंगे उसमें भी सेम टू सेम यही पेपर पूछा जा सकता है। आपके, अ, जो प्री बोर्ड है उनमें या प्रैक्टिकल में इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और जो बोर्ड के एग्जामिनेशन में उनमें भी आ सकता है। तो मैं ये नहीं कहूँगा बोर्ड में पक्का आएगा, लेकिन हाँ, अगर सीबीएसई ने सैंपल पेपर इशू किया है तो आपको उसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। चेक करते हैं ये क्वेश्चन और उसका आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन, आप लोग ना वीडियो पॉज करके सोचना कि इसका आंसर क्या होगा। Inventory is a dash concept whereas the change in inventory is dash concept. तो मैं बता दूं आपको, यहाँ पे बात चले स्टॉक फ्लो की, तो जिसको पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर करते हैं वो स्टॉक है, जिसको पीरियड ऑफ टाइम पे मेजर करते हैं वो फ्लो है। स्टॉक जो होता है वो not time dimensional है, ये टाइम डायमेंशनल होता है, ये स्टैटिक होता है और ये डायनामिक होता है। तो जो इन्वेंट्री है स्टॉक, वो ओपनिंग होगा या क्लोजिंग होगा, किसी पर्टिकुलर डेट पे होगा। तो इन्वेंट्री जो है वो स्टॉक कॉन्सेप्ट है और जो चेंज इन इन्वेंट्री है वो चेंजेस है, तो ऑब्वियस है वो चेंजेस है, तो वो क्या कॉन्सेप्ट है, फ्लो कॉन्सेप्ट। तो सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर ए। तो आपको सिर्फ ऑप्शन नंबर ए लिखना है, आंसर्स 1 का ऑप्शन नंबर, इतने में आपको नंबर मिल जाएगा। ओके, इसी के ऑप्शन में क्वेश्चन दिया हुआ है, हालांकि ऑप्शन मैं नहीं कराता, लेकिन अभी एक क्वेश्चन है सिंपल, तो आप देख लो। If in an economy the N F I A is 200, मैं बता दूं आपको कि एन एफ आई ए यानी कि net factor income from abroad का फॉर्मूला है फीफा माइनस फीटा। तो factor income from abroad minus factor income to abroad, तो net factor income from abroad है 200 और इसमें आगे लिखा है the value of factor income to abroad, तो यानी कि फीफा आपको पूछा है या आपको दिया है 40, तो सॉल्व करके जो फीफा आएगा बताओ कितना आएगा क्लास, 240। चेक करो कोई ऑप्शन है तो ऑप्शन नंबर सी जो है उसका वो करेक्ट।
चलो अब कोविड नाइनटीन से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो इसमें पूछ लिया गया। In the present COVID nineteen times many economics have raised their concern that the Indian economy may have face a deflationary situation. क्यों? क्योंकि लोगों के पास काम नहीं है। अगर उनके पास काम नहीं है तो उनके पास पैसे नहीं है, उनके पास पैसे नहीं है तो वो डिमांड नहीं कर रहे, और डिमांड नहीं कर रहा कर रहे अगर वो, तो फैक्ट्री में बेरोजगारी आ रही है, फैक्ट्री वाले निकल, लेबरों को निकाल दे रहे हैं, एम्प्लॉयज को निकाल दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि मार्केट में डिमांड ही नहीं है। Deflation is situation where demand is less than supply, demand ही नहीं है मार्केट में। Due to reduce economic activity in the economy, सरकार ने बहुत सारी एक्टिविटीज को बंद कर दिया, रोक दिया, जिसकी वजह से उनके पास अभी डिमांड नहीं है। Suppose you are a member of high powered committee, जो आरबीआई की एक कमेटी के मेंबर हो, तो आप क्लास एज अ, क्या सजेस्ट करोगे आप? तो डिफ्लेशनरी गैप को कंट्रोल करने के लिए हम लोग इकोनॉमी में पैसे छोड़ेंगे, जैसा निर्मला सीतारमन ने इकोनॉमी में काफ़ी पैसा छोड़ा जब क्लास लॉकडाउन हुआ उसके बाद, ताकि इकोनॉमी सर्वाइव कर सके। तो आप क्या करोगे? रेस्ट्रिक्ट, पैसों को रेस्ट्रिक्ट करोगे, रिलीज करोगे? तो क्लास आप पैसों को क्या करोगे? रिलीज करोगे। रिलीज यानी कि आप पैसे दोगे एज अ आरबीआई के क्लास हेड, आरबीआई की कमेटी के मेंबर के हेड होने के अकॉर्डिंग आप पैसे जो है क्या करोगे, दोगे, इकोनॉमी में पैसे रिलीज करोगे ताकि लोगों को पैसा मिले और लोग क्या करें, डिमांड करें। तो आप सिर्फ आंसर में इतना ही लिखना, आपको पूरा स्टेटमेंट लिखने की जरूरत नहीं है। Third, supply of money refers to dash. Supply of money किसे कहते हैं क्लास? जो पैसा पब्लिक के पास है, चाहे वो क्लास करेंसी इन कैश हो, चाहे वो डिमांड डिपॉजिट्स हो विद कमर्शियल बैंक। ये सिर्फ पब्लिक लिखा है, या आरबीआई वाला तो लेते ही नहीं, गवर्नमेंट वाला भी नहीं लेते। तो currency held by public and demand deposit commercial bank, यानी कि सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। थर्ड का ऑप्शन सी जो है वो correct. Identify the correct pair, कौन सा पेयर जो है वो करेक्ट है ये आपको बताना है। करंट अकाउंट सरप्लस जहाँ पे रिसीट कम नहीं, सरप्लस में रिसीट ज़्यादा होता है, करंट अकाउंट सरप्लस रिसीट ज़्यादा, तो ये पेयर करेक्ट है। बैलेंस मतलब क्लास अनइक्वल नहीं, इक्वल होता है। करंट अकाउंट डेफिसिट में एक्सपेंडिचर जो पेमेंट ज़्यादा इक्वल नहीं होता, सिर्फ पेमेंट ज़्यादा होता है। तो ये सारे ही गलत हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है यानी कि बी का सेकंड वो करेक्ट है। ओके, आई होप कि आपको समझ आ रहा होगा। economics का पूरा पेपर एनालाइज करने वाले हैं। ऐसे हमने अकाउंट्स के पांच पार्ट बनाकर पूरा पेपर एनालाइज कर दिया गया। इसी तरीके से इको का भी हम लोग एनालाइज करेंगे। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि ये आपके बहुत काम आने वाला है। ट्वेल्थ का account eco B S C till exam तक बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। मैंने पूरा सिलेबस अकाउंट इको बेस्ड करा रखा है, आप चाहो तो प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो। कोई भी चैप्टर का नाम डालो, आगे मेरा नाम लिखो और उस वीडियो को देखो, पसंद आए तो ही सब्सक्राइब करना, अदरवाइज कोई बात नहीं, ठीक है। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। फिफ्थ क्वेश्चन में identify which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है।
Flexible exchange rate gives the government more flexibility to maintain large stock of foreign exchange exchange reserve. जो फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट है वो सरकार को आज़ादी देता है कि वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को ज़्यादा मेंटेन कर सके। तो ये तो कुछ बात समझ नहीं आ रही यहाँ पे। इन द मैनेज फ्लोटिंग, इसको डर्टी फ्लोटिंग कहते हैं, the government intervenes to buy और सेल। भाई गवर्नमेंट जो है वो बाई सेल जो है वो नहीं करती है, वो क्लास सप्लाई बढ़ाती है। In manage floating exchange rate system the central bank intervenes to moderate the exchange rate system fluctuation. ये बिल्कुल करेक्ट लग रहा है क्योंकि जो फ्लक्चुएशंस हैं कंटिन्यू जो हेवीली डिप्रिशिएट हो रहा है करेंसी, उसको ठीक करने के लिए आरबीआई काम करती है, इंटरवेंस करती है। In the fixed exchange system market force, भाई फिक्स एक्सचेंज में मार्केट फोर्स नहीं डिसाइड करती, वहाँ गवर्नमेंट डिसाइड करता है। तो ऑप्शन नंबर फाइव का ऑप्शन जो है वो option number C correct. An Indian real estate company receive rent. Indian real estate company है जो गूगल न्यूयॉर्क में रेंट रिसीव करती है, तो पैसा आ रहा है। अगर पैसा आ रहा है तो किस अकाउंट में जाएगा और किस साइड जाएगा? तो पैसा आ रहा है तो वो करंट अकाउंट में जाएगा और आ रहा है तो वो जाएगा क्लास क्रेडिट साइड। तो पहला ब्लैंक है क्रेडिट, दूसरा करंट, चेक करो क्रेडिट करंट, यानी कि ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अब ये एक नया पैटर्न मिला इस साल के पेपर में। Read the following news report and answer question seven to ten on the basis of the same. तो ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जो है वो आपको पूरा का पूरा पैराग्राफ पढ़ना है और पढ़कर समझना है क्लास, और आंसर देना है सेवन एट नाइन टेन। चलो पूरा पैराग्राफ पढ़ते हैं क्लास, कैसा पैराग्राफ है, और ऐसा ही क्लास इस बार एग्जामिनेशन में आएगा तो चार नंबर में वन वन मार्क के चार क्वेश्चन होंगे। The RBI cut repo rate four point four percent. RBI ने रेपो रेट को कम कर दिया, पंद्रह साल के सबसे कम रेट पे लिया है। It reduce the cash reserve ratio, CRR भी कम हो गया क्लास, सात ये सात साल का सबसे कम। CRR for all bank was cut by hundred basis point, वो क्लास आरबीआई का प्रोसेस होता है कम करने का तरीका, पूरा प्रोसीजर। तो हंड्रेड बेसिस पॉइंट कम हुआ, जिससे one point three seven lakh crore रुपए जो है वो बैंकिंग सिस्टम को आया। तो RBI governor doctor Shaktikanta Das predicted a big global recession. Class ये जो पूरा है ये इकोनॉमिक टाइम का आ, मार्च सत्ताईस दो हज़ार बीस का रियल में ये आ, मतलब कि कट किया गया है क्लास, ये पूरा का पूरा न्यूज़, तो आपको उसके बेसिस बताना है। तो शशिकांत दास प्रेडिक्ट करते हैं कि ग्लोबल रिसेशन आने वाला है, इंडिया जो है वो not in immune, it all depend how the India respond to the situation, aggregate demand may weaken in case of core inflation. कहने का मतलब ये है कि मार्केट में डिमांड नहीं है, सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज बंद पड़ी हुई हैं, मार्च के टाइम की बात करें, तो ये सारे प्रॉब्लम्स हैं कंट्री के, जिसकी वजह से रेपो रेट वगैरह कम किया जा रहा है। A cut in repo rate by RBI likely to increase और डिक्रीज इन डिमांड। अगर रेपो रेट कम होगा तो पढ़ा रखा है क्लास में ना, अगर रेपो रेट कम होगा तो लोन कम होगा, लोन कम होगा तो डिमांड भी क्या होगा, कम होगा। तो सेवेंथ का क्लास ऑप्शन, ये जो आपने देखा ना, repo rate likely to be decrease the demand for goods and service. अच्छा कट इन रेपो रेट, अच्छा रेपो रेट कम होगा, अगर रेपो रेट कम होगा तो लोन जो है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा, और लोन अगर ज़्यादा होगा तो डिमांड भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। वैसे रेपो रेट क्या होता है मैं बता दूं क्लास आपको, जिस रेट पे कमर्शियल बैंक लोन लेती है आरबीआई से, तो आरबीआई कमर्शियल बैंक को सस्ते रेट पे लोन देगा, कमर्शियल बैंक को आरबीआई सस्ते रेट पे लोन देगा, तो आरबीआई उनको सस्ते रेट पे लोन देगा, तो कमर्शियल बैंक पब्लिक को भी सस्ते रेट पे लोन देगी, तो पब्लिक डिमांड ज़्यादा करेगी, तो डिमांड ज़्यादा करेगी तो जो कंट्रोल है डिफ्लेशन पे, मंदी पे, वो हो सकेगा। तो सेवन्थ का ऑप्शन, सेवन्थ में यहाँ क्लास आएगा इनकम नहीं इंक्रीज आएगा, ठीक है, क्या आएगा, increase. Decrease in cash reserve ratio, cash reserve ratio जो है अगर वो कम हो गया तो लोन जो है वो ज़्यादा जाएगा, और लोन ज़्यादा जाएगा तो डिमांड भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। Will lead to rise in demand होगा या फॉल इन डिमांड, तो सही आंसर है no change in aggregate demand, इसी ऑप्शन ठीक है, राइज इन एग्रीगेट डिमांड, अगर ये कम हुआ तो डिमांड बढ़ेगा। आप सबको पता है class monetary measure fiscal measure अच्छे से पढ़ा रखा है मैंने, तो ये मॉनेटरी मेजर से ही क्वेश्चन पूछा गया है। Difference by which actual aggregate demand, किसका डिफरेंस है class, actual aggregate demand exceed the aggregate demand, तो एक्चुअल एग्रीगेट डिमांड जो है वो ज़्यादा हो गया नॉर्मल एग्रीगेट डिमांड से, तो इस गैप को क्लास क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशनरी गैप। क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशनरी गैप, ठीक है, यानी इन्फ्लेशन है तभी जो है डिमांड बढ़ रहा है। The impact of excess demand under Keynesian theory, class Keynes की थ्योरी के अकॉर्डिंग तो अगर एक्सेस डिमांड है तो प्रोडक्शन क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट में क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो decrease in income, output, employment and generation, price generation, general price level, decrease in normal income but no change in real output, increase in income, income, income बढ़ेगा एक्सेस डिमांड से, आउटपुट बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, जनरल प्राइस लेवल बढ़ेगा, नो चेंज इन आउटपुट। तो मैं बता दूं क्लास आपको कि आउटपुट में कोई चेंज नहीं रहेगा, एम्प्लॉयमेंट में कोई चेंज नहीं रहेगा, लेकिन जो प्राइस है वो क्या हो जाएगा क्लास, बढ़ जाएगा ना, option number D correct. Excess demand, deficit demand जब हम पढ़ते हैं उससे पहले हम अजम्पशन ले लेते हैं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो फुल एम्प्लॉयमेंट में है, ए डी ए एस जहां बराबर होता है, तो एक्सेस डिमांड के अकॉर्डिंग तो हमारा जो प्राइस है वो डिमांड ज़्यादा करने से इंक्रीज हो जाता है, लेकिन आउटपुट और एम्प्लॉयमेंट में इसका कोई भी चेंज नहीं है। तो ये एक एक नंबर के 10 क्वेश्चन थे क्लास मैंने कराया। अब मैं आपको आज मैक्रो के और जितने भी क्वेश्चन है वो सारे हम अभी डिस्कस कर लेंगे। तो मैक्रो कंप्लीट है, आप भी मैक्रो कंप्लीट कर लेना। और नेक्स्ट जो पार्ट होगा उसके अंदर हम लोग मैक्रो के जितने भी क्वेश्चंस हैं, मैक्रो सॉरी इन मैक्रो तो हो गया, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के, वो हम करके इस पूरे टॉपिक को, इस पूरे पेपर को फिनिश करेंगे। ओके, चलो आप जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेते हैं विद आंसर। क्वेश्चन 11 पे आ जाओ। आप क्या लिखा हुआ है क्लास 11 क्वेश्चन में?
State with the valid reason which of the following statement is true और फॉल्स। तो देखो ये तीन नंबर में ट्रू फॉल्स पूछा गया है, लेकिन इसमें साथ में रीजन पूछा गया है, तो डेढ़ डेढ़ नंबर का एक है। जीवीए एमपी और जीडीपी एमपी वो सेम थिंग है क्या? तो स्टेटमेंट साफ गलत है। जो जीवीए एमपी है ना वो किसी पर्टिकुलर सेक्टर, किसी पर्टिकुलर कंपनी, किसी पर्टिकुलर फर्म का होता है, लेकिन जो जीडीपी एमपी है वो सारा का सारा कंबाइन होता है। तो जीडीपी देखो, अगर हम एक फर्म का देख रहे हैं, हम न्यूमेरिकल पढ़ते थे तो हम कैलकुलेट करते थे सेम थिंग है, किसी एक कंपनी का निकालते थे वो जीडीपी एमपी और जीवीएमपी सेम है। लेकिन अगर तीन अलग अलग फॉर्म का निकाल रहे हैं तो ये जीवीए होगा primary sector, GVA secondary sector, GVA tertiary sector, तीनों का जोड़ के जो आता है वो आता है जीडीपी एमपी। तो स्टेटमेंट गलत है। Intermediate goods always durable in nature, intermediate goods जो है वो अपनी आइडेंटिटी खो देता है जब वो फाइनल गुड्स बनता है, तो हम उसको ड्यूरेबल नहीं कह सकते। ये स्टेटमेंट ही फॉल्स है। ओके, तो मैं आपको आंसर्स जो है इसका चेक करा देता हूँ, आप आंसर्स भी देख लेना। ये रहा क्लास आंसर इलेवन क्वेश्चन का। तो ये देखो क्लास रीजन जो है वो ज़्यादा कोई एक्सप्लेन बहुत लंबा करने की जरूरत नहीं है, सिंपल जो है वो एक्सप्लेनेशन दिया, एग्जैक्टली सेम वही एग्जाम मतलब कि एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। The given statement is false as intermediate goods are generally non-durable in nature. They are goods used as a raw material and they lose their identity in the production process for the creation of new commodity during the accounting year. तो वो क्लास अपनी आइडेंटिटी खो देता है एक बार यूज करने के बाद, तो वो चीज़ आपका इंटरमीडिएट, सॉरी ये चीज़ आपका जो क्लास ड्यूरेबल नहीं है। ओके, चलो नेक्स्ट। तो आपने आंसर भी ऐसी पार्ट में लिखना है, आंसर नंबर इलेवन पार्ट ए, फिर answer number twelve part eleven part B, इस तरीके से। अब लोग फिर से ट्रू फॉल्स पूछ लिया गया, तो यानी कि आपको एग्जामिनेशन में लिखने का काम बहुत कम दिया जा रहा है और जो मेंटल थिंकिंग है वो आपको ज़्यादा दी जा रही है। आप अगर थोड़ा सा पेपर को एनालाइज करो तो द वैलिड रीजन के साथ बताना है। Current account in BOP record only the export import of goods and services. Please देखो क्या current account export import of goods. अब जिस बच्चे ने यहाँ तक पढ़ा, यहाँ पे ध्यान से दिया ही नहीं, तो वो सोचेगा ट्रू है, लेकिन नहीं, आप लिखोगे no current account only record, हाँ सॉरी सॉरी, करंट अकाउंट सिर्फ एक्सपोर्ट और import of goods and services को ही रिकॉर्ड नहीं करता है, कुछ और चीज़ों को भी रिकॉर्ड करता है, यूनिलैटरल ट्रांसफर्स को भी वो रिकॉर्ड करता है। ये जो ओनली लिखा है तो क्लास यानी स्टेटमेंट जो है वो गलत है। Borrowing from abroad are record in current in the capital account of the balance of payment in debit side. तो उधार लेते हैं तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो क्रेडिट साइड होगा ना कि डेबिट साइड। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है क्लास, फॉल्स है। ऑप्शन में देख लेना क्लास जो पूछा गया है, trade deficit must exist in if trade deficit must exist if a country is facing situation of current account deficit. अगर किसी कंट्री में करंट अकाउंट डेफिसिट है तो उस कंट्री में ट्रेड डेफिसिट होगा ही होगा। डिफेंड करना है, डिफेंड का मतलब आपको सपोर्ट देना है कि हाँ ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो डिफेंड और रिफ्यूट से क्वेश्चन आते हैं, लास्ट ईयर भी पूछे गए थे, तो आप ध्यान रखना। रिफ्यूट मतलब क्लास आप इसकी बात का खंडन करते हो, आप बात को नहीं मानते। डिफेंड मतलब आप उस सेंटेंस को बचा रहे हो। तो ये है, मैं आंसर्स आपको चेक करा देता हूँ, आप एक बार देख लेना इस आंसर्स को।
और the given statement is false as the current account balance of payment is, इसमें तो बता दिया मैंने आपको। और यहाँ पे ऑप्शन वाला क्वेश्चन क्या था, गिवन स्टेटमेंट इज रिफ्यूटेड, यानी कि आप इसका खंडन करते हो, इसकी बात को नहीं मानते हो। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। Current account deficit occur when the foreign exchange payment for visible, invisible and current transfer in excess over the receipt of visible, यानी कि जो आपको रिसीट हो रहा है करंट अकाउंट के आइटम से वो कम है, पेमेंट ज्यादा है। A country may face the situation of current account deficit even if the country has trade surplus. तो अगर ट्रेड सरप्लस है तब भी सिर्फ करंट अकाउंट का डेफिसिट हो सकता है, the greater negative balance on the account of services and unilateral transfers. कहने का मतलब ये है क्लास कि करंट अकाउंट डेफिसिट एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, वो अगर क्लास, अगर भले ही कंट्री का ट्रेड सरप्लस में हो तब भी करंट अकाउंट डेफिसिट हो सकता है, क्योंकि क्लास ट्रेड के अंदर करंट कैपिटल दोनों आता है। तो हम सिर्फ क्या, ट्रे-, जो करंट अकाउंट डेफिसिट है और ट्रेड है उसके हिसाब से हम डिसीजन नहीं ले सकते। वैसे मैं कहूँगा कि अगर आप इन इस आंसर पे जाओ जाते हो इस टाइम पे तो थोड़ा सा वो ज़्यादा टीचर नंबर काट सकता है, आप लाइन लिखो लिखो। जो पार्ट वाले क्वेश्चंस होते हैं उनको अच्छे से करना, क्योंकि वो अलग-अलग पार्ट के हैं और एक पार्ट का तीन डेढ़ नंबर है तो आपको डेढ़ मिलेगा ही मिलेगा। मनी मल्टीप्लायर क्या होता है क्लास बताया ना आपको, deposit multiplier, money multiplier one upon L R R, कि कितने टाइम, कितने टाइम आपका डिपॉजिट हो जाता है। एक बार अगर आपने इनिशियल डिपॉजिट किया तो आपका टोटल डिपॉजिट कितना गुना बढ़ जाता है। अगर अगला है क्लास क्रेडिट क्रिएशन, ये सिर्फ वन मार्क का है। Credit creation is inversely related to the reserve deposit, justify the given statement using hypothetical example. तो ये जो पूछा गया है क्लास बैंकिंग चैप्टर से सिंपल क्वेश्चन पूछा गया कि आप जो है अगर आपका एलआरआर, अगर आपका लीगल रिजर्व रेशियो टेन परसेंट है तो जो डिपॉजिट मल्टीप्लायर है वो टेन टाइम्स हो जाता है, यानी पैसा दस गुना हो जाएगा। लेकिन अगर आपका एलआरआर पच्चीस परसेंट है तो डिपॉजिट मल्टीप्लायर होगा फोर टाइम्स, और अगर आपका एलआरआर पचास परसेंट है तो डिपॉजिट मल्टीप्लायर होगा टू टाइम्स। तो कहने का मतलब क्या है, एलआरआर जैसे जैसे बढ़ता चला जा रहा है मल्टीप्लाई भी जो हो रहा है वो कम होता चला जा रहा है, ये इनवर्स रिलेशनशिप है। तो मैंने आपको बताया था ना क्लास एक बार पढ़ाया था आपको credit creation by commercial bank, तो बैंकिंग चैप्टर में पढ़ा रखा है मैंने आपको अच्छे से न्यूमेरिकल एग्जाम्पल देकर, डिपॉजिट को हज़ार मान के उसका रिजर्व वगैरह पूरा अच्छे से टेबल बना के, तो प्लीज़ आप वो अच्छे से कर लें। मैंने पहले कहा था वो इंपॉर्टेंट है, और देखो सीबीएसई के सैम्पल पेपर में तो आ ही गया, क्या पता बोर्ड के एग्जामिनेशन में भी आ जाए। फोर्टीन क्वेश्चन पे आओ जल्दी से। In an economy C function दे रखा है और आपको दे रखा है आई, आपको दे रखा है इन्वेस्टमेंट। क्या country equilibrium level of income पंद्रह सौ है, तो सिंपल निकाल लो। वाई का फॉर्मूला क्या होता है, सी प्लस आई, इक्विलिब्रियम में एस आई के बराबर होता है तो सी प्लस आई, तो ये रहा सी।
प्लस आई कितना है क्लास, आई है आपका इन्वेस्टमेंट 400, तो ये होगा y minus zero point five Y is equal to छः सौ। वाई में से जीरो पॉइंट फाइव वाई जाएगा तो कितना बचेगा, बचेगा zero point five Y is equal to छः सौ। So Y is equal to छः सौ अपॉन जीरो पॉइंट फाइव, ये आ गया बारह सौ। तो क्या इकोनॉमी इक्विलिब्रियम पंद्रह सौ है? नहीं, पंद्रह सौ नहीं है, वो बारह सौ है। सिंपल, चार नंबर तो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हो। बाकी ऑप्शन में ये क्वेश्चन पूछा गया है, मैं कहूँगा कि आप थियोरी पे मत जाया करो, आप न्यूमेरिकल करा करो अगर ऑप्शन में थियोरी है तो, क्योंकि थियोरी में चांस होते हैं कटने के, न्यूमेरिकल में कोई चांस कटने के नहीं होते। एक्स एंटी सेविंग का मतलब क्या होता है क्लास, आपका plan saving of full employment, those who are willing to work and able to work they get work. Fifteen question, India's GDP contracted, India की जीडीपी 23.9% से कम हो गई क्लास अप्रैल से जून के क्वार्टर में, और पिछले कम, साल के कंपैरिजन में। सजेस्ट करो लॉकडाउन ने क्लास बहुत इकोनॉमी को बुरी तरीके से हार्ड, हार्डली इफेक्ट किया है। और state the discuss in two fiscal measures to be taken the government. Class सरकार ऐसे कौन-कौन से फिस्कल मेजर लेगी? तो सबसे पहली बात, सरकार टैक्स रेट को कम करेगी ताकि लोग जो है वो डिमांड ज़्यादा करे, और सरकार जो है government expenditure on public welfare works क्या कर देगी, बढ़ा देगी। यही दो फिस्कल मेजर होते हैं, इन्हीं दोनों का आपने एक्सप्लेन करना है। आंसर्स में आप चेक कर लेना बिल्कुल ईजिली, मैंने आपको पढ़ा रखा है, आप फिस्कल मेजर मॉनेटरी मेजर डाल के देख लेना, यूट्यूब पे आ जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना, आप प्लेलिस्ट में डाल दूंगा प्लेलिस्ट, और है भी, आप जाके चेक भी कर सकते हो, पूरा का पूरा करा रखा है। दोस्तों अभी भी बहुत टाइम है, अगर आप आराम से भी अभी क्लास चैप्टर शुरू करते हो, एक चैप्टर उठाना, आराम से क्लास दिसंबर के एंड तक आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। पेपर मार्च में होंगे या अप्रैल में होंगे, आपका पेपर आराम से निपट जाएगा। तो प्लीज़ यार, अगर आपने चैप्टर बिना पढ़े इसको देख रहे हो तो शायद आपको टफ लग सकता है, लेकिन अगर चैप्टर आपने अच्छे से कर रखा है फिर ये कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन पूछा गया है। डोमेस्टिक और household services perform by a woman may not consider an economic activity, defend और रिफ्यूट। तो आपने क्लास डिफेंड करना है और रिफ्यूट करना है कि ये चीज़ रिकॉर्ड नहीं होती है, may not be consider economic activity. अगर आपकी मदर, आपकी सिस्टर, आपके पेरेंट घर पे काम करते हैं तो उस चीज़ की सर्विसेज को हम लोग नेशनल इनकम में काउंट नहीं करते, क्योंकि उसकी वैल्यू निकालना जो है वो मुश्किल है। Compensation to the victim of a cyclone is an example of welfare measure taken by the government. State the valid reason, should it be include. तो क्लास इसको भी हम लोग इंक्लूड नहीं करते क्योंकि क्लास ये ट्रांसफर पेमेंट है, ट्रांसफर इनकम है, तो हम ट्रांसफर पेमेंट और ट्रांसफर इनकम को नेशनल इनकम में काउंट नहीं करते। आंसर जो है चेक कर लेते हैं 16 क्वेश्चन का, ये रहा। The statement is defended, तो ये क्लास दोनों जो स्टेटमेंट है ये डिफेंड किया जा रहा है, यानी साथ में इसके, अ, रह रहे हैं। अ, ऑथर कहता है कि बिल्कुल हम इसके सपोर्ट में हैं क्लास, क्योंकि आप वैल्यू जो है वो मेजर नहीं कर सकते कि आपकी मदर ने खाना बनाया, कपड़े साफ किए, आपके, आपके लिए घर का काम किया, उसकी वैल्यू पता नहीं लगा सकते। और कॉम्पनसेशन को क्लास जो है वो कोई भी ट्रांसफर पेमेंट को इंक्लूड नहीं करेंगे, क्योंकि क्लास इससे कोई भी नेशन की इकोनॉमी जो है, मतलब कि कुछ गुड्स एंड सर्विसेज उससे प्रोडक्शन नहीं हो रहा है।
क्वेश्चन एक और है क्लास के ऑप्शन में, इतना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया, बस देखो होता क्या है, कई बार क्वेश्चन इतना ज़्यादा सिंपल पूछ लिया जाता है कि आप सोचते हो कि क्या है क्वेश्चन, हमने तो कभी पढ़ा ही नहीं, बड़ा अलग पूछ लिया जाता है, पर होता बहुत सिंपल है। तो अगर क्लास आप ये दोनों नहीं कर पाते, हालांकि ये दोनों भी ईजी था, तो आप ये वाला कर सकते हो। इसमें जीडीपी नेशन एक्स का दिया गया है 2018-19 में और वाई का है ये क्लास इतना करोड़ है, 1,20,000 करोड़, और जीडीपी जो है एक्स का राइज टू 4,000 करोड़ और वाई का जो है राइज टू 2 लाख करोड़, ठीक है। आपको कंपेयर करना है rate of change in GDP, ध्यान रखना कि जीडीपी में कितना चेंज हो रहा है नेशन एक्स नेशन वाई का, और 2018-19 को डिवाइड देना है, यानी कि बेस फिगर जो है वो 2018-19 है। तो कैसे क्लास इसका आंसर आएगा देखो, आपने अकाउंट्स के अंदर पढ़ा भी होगा, absolute change percentage change same वही है। नेशन एक्स नेशन वाई, 18-19 का इतना है, इसका 18-19 का इतना है, इसका 19-20 का इतना है, इसका। तो सबसे पहले चेंज देख लो आप, चार हज़ार दो, दो हज़ार चेंज कितना है क्लास, ये चेंज है 2000, डिवाइड किससे दोगे, बेस किसका बना था 18-19 से इंटू हंड्रेड, तो यहाँ पे चेंज जो है वो 100% है, 2000 से 4000 डबल हो जा रहा है जीडीपी। यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार है, दो लाख चेंज कितना है अस्सी हज़ार है ना, दो में से एक लाख बीस डिवाइड बाई एक लाख बीस हज़ार into sixty six point six seven percent. तो नेशन एक्स का जो है जीडीपी अच्छे से ग्रो कर रहा है as compare to nation Y का जीडीपी एक्स जीडीपी से थोड़ा कम ग्रो कर रहा है। Is it okay? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दो क्लास। और यार 6 नंबर बहुत होते हैं भाई, 6 नंबर में तो 2 मिनट का काम नहीं था ये। हाँ, लेकिन आपने अगर क्वेश्चन पढ़ा नहीं, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, तो आपको लगेगा कि यार पता नहीं क्या है, अजीब सा लगेगा, समझ रहे हो? तो आप जरूर प्रैक्टिस करना, उसको छोड़ के मत आना। Elaborate the objective of allocation of resources in the government budget. Plus government budget के 4 ऑब्जेक्टिव मैंने आपको शॉर्ट में मीरा याद करवाया था। एम से मैनेजिंग पब्लिक सेक्टर, ई से इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, आर से reduce between income and wealth, और ए से एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज। तो एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि, और आप मेरी वीडियो देख लेना गवर्नमेंट बजट की, और मैंने ना बोला हो आपसे कि वो इंपॉर्टेंट है, देख लेना, आप देख लेना मेरा मनी मल्टीप्लायर की, मैंने ना बोला हो क्लास की मनी मल्टीप्लायर इंपॉर्टेंट नहीं है, वो सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो मैंने बोले हैं और वो आए भी हैं। सो लाइटली मत लो क्लास, बहुत एक्सपीरियंस है, बहुत बच्चों को class 100 out of 100 score का है 9 ईयर से, इसी वजह से क्लास में बोल रहा हूँ, प्लीज़ अच्छे से इसको समझ लो, कर लो जो मैं करा रहा हूँ। तो एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज के अंदर जो खादी बनाने वाली कंपनी है, food item, necessities of life, उनको सरकार सब्सिडी देती है। जो बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, दारू, हार्मफुल ड्रग्स बनाती हैं, सोशल डिस्टिंक्शन गुड बनाती है, उनको क्लास सरकार क्या करती है, उनके ऊपर हैवी टैक्स सरकार लगाती है उन गुड्स को डिस्करेज करने के लिए। तो आपने बजट का ऑब्जेक्टिव का पॉइंट लिखना है। Discuss briefly how the government budget can use to effective tool the process of employment generation. भाई सरकार बजट के थ्रू कैसे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है? प्लस सरकार बजट के थ्रू देश के एक्सपेंडिचर को देखती है कि कौन-कौन से प्लान एक्सपेंडिचर है, कहाँ-कहाँ डेवलपमेंट करना है, सड़क बनानी है, बिल्डिंग बनानी है, high over school, bridges, flyover, foot over bridge, ये सारी चीजें बनानी है, कंपनी खरीदनी बेचनी है, देश के अंदर साल भर में क्या-क्या होने वाला है, उससे कितना कितना पैसा आने वाला है, कितना खर्चा सरकार करने वाली है, देश का टैक्सेशन सिस्टम, ये सारी चीजें जब क्लास सरकार चेक करती है तो कहीं ना कहीं सरकार डेवलपमेंट के लिए खर्चा करती है और उनका खर्चा ही लोगों की एम्प्लॉयमेंट बनती है। लाइक सरकार अगर मेट्रो बनवाने की सोच रही है पूरी इंडिया में, तो मेट्रो बनेगा तो लोग काम भी तो करेंगे, लोगों को कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, ठेकेदारों को पैसा मिलेगा, लेबरों को पैसा मिलेगा, तो वहाँ से कहीं ना कहीं इनकम जनरेट होगी। देश की डेवलपमेंट एक्टिविटी से ही इनकम क्या होती है, जनरेट होती है। तो ये आपने लिखना है क्लास, वर्ड लिमिट के अंदर लिखना है, ज़्यादा लंबा लिखना नहीं है। कुछ बच्चों ने बोला सर काउंट करना है क्या वर्ड्स का, अरे भाई नहीं, अंदाजे से मान लो आपको बोला है कि 60 वर्ड में लिखना है तो 60 से 55 हो गया चलेगा, 70 हो गया, 65 हो गया चलेगा, ये नहीं कि 60 लिखा है 120 वर्ड लिख रहे हो। तो इसमें क्या है, टीचर को लगेगा बहुत बड़ा लिखा है, फिर भी कई बार क्या होता है टीचर उसको पढ़ के नंबर दे ही देता है, वहाँ नंबर कटते नहीं है। लेकिन हाँ, इतना ज़्यादा बड़ा मत लिखना कि टीचर बोलेगा एक नंबर के क्वेश्चन भी आप एक एक पेज भर रहे हो, तीन तीन नंबर में दो दो पेज भर रहे हो, तो यार ऐसे नंबर नहीं मिलेंगे, वो गंदा और इंप्रेशन पड़ेगा और टीचर अच्छे नंबर नहीं देगा, इतना कौन पढ़ेगा अभी कॉपी को। ओके, तो चलो इसे हमने क्लास कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट क्लास में हम इसके इंडियन इकोनॉमी का पार्ट जो है वो खत्म कर देंगे और इसके साथ हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। ठीक है, अगर क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना, क्लास क्लास ट्वेल्थ के अपने सारे दोस्तों में शेयर कर देना कि मैं आप लोगों के लिए इतना काम कर रहा हूँ डेली बेसिस पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए, ताकि आप कुछ अच्छा सीखो और मुझे सपोर्ट करो। Thank you very much, bye bye, take care, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।